DAV class 6 social science chapter 16 the Gupta empire का सॉल्यूशन करेंगे हम आज। डियर स्टूडेंट, चैनल पर math, Hindi, science, social science, Sanskrit सभी सब्जेक्ट के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आप एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को चेक करें। जैसे ही आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को चेक करेंगे आपको सभी सब्जेक्ट्स के लिंक मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन करने से पहले जिसने भी अभी तक इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है, सबसे पहले वो एक्सप्लेनेशन वीडियो देखे, उसके बाद ही इसका सॉल्यूशन करे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ए है इसका tick the correct option. Correct option को हमने टिक करना है। Who was the last Kushan ruler, जो लास्ट कुषाण रूलर था वो कौन था? तो इसका आंसर होगा वासुदेव। सेकंड है who is known as the Napoleon of India. Napoleon of India किसको कहा जाता है? घटोत्कच, चंद्रगुप्त टू, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त। तो इसका आंसर होगा समुद्रगुप्त। थर्ड है who was the first person to prove that the earth moves around the sun. वो फर्स्ट पर्सन कौन था जिसने बताया था कि जो अर्थ है वो सन के चारों तरफ घूमती है? नेपोलियन, आर्यभट्ट, नागार्जुन, सुश्रुत। तो इसका आंसर होगा Aryabhata. Fourth, Ajanta and Ellora caves are famous for their. जो अजंता और एलोरा की जो केव्स हैं वो किसके लिए फेमस हैं? Rock cut temples, architecture, scenic beauty और इंस्क्रिप्शंस। तो इसका आंसर होगा रॉक कट टेम्पल्स। जो अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं वो क्या हैं? एक तरह की रॉक कट टेम्पल्स हैं। फिफ्थ है which one of the following did not prevail during the period of Chandragupta two. Chandragupta two के पीरियड में, समय में इनमें से कौन सी आप कह सकते हैं ये कौन सी चीज़ फॉल्स है? इनमें से चार चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है, तीन ठीक है और एक गलत है, उसको हमने देखना है। Various branches of science were developed, were well developed. तो चंद्रगुप्त के टाइम में जो साइंस की अलग-अलग जो ब्रांचेस थी वो डेवलप थी, बिल्कुल सही है। Agriculture was the main occupation of people, जो लोगों का मेन काम था एग्रीकल्चर था, ये भी ठीक है। Most of the people including the king followed, uh, Shaivism and Vaishnavism, ये भी बिल्कुल सही है। मगर ये गलत है, education was available to people of all the classes in the society. सभी को जो एजुकेशन थी सभी सोसाइटी के लिए अवेलेबल थी। तो ये आंसर ये क्या आ जाएगा, इसका आंसर यही होगा, ये गलत है, ठीक है।
तो अब बी है इसका filling the blanks, dash was a renowned point poet in the court of Chandragupta two. Chandragupta two के दरबार में ये एक क्या था भाई, मशहूर जाना माना कवि था। तो क्या नाम है उसका? कालिदास। जो कालिदास था वो चंद्रगुप्त टू के दरबार का एक कवि था। सेकंड है dash is famous collection of tales written by Pandit Vishnu Sharma. Pandit Vishnu Sharma ने कहानियों का एक किताब लिखी है, ठीक है, उसका क्या नाम है? तो इसका आएगा हमारा पंचतंत्र। आपने इसकी कहानियाँ भी सुनी होंगी, पंचतंत्र। थर्ड है the rust free iron pillar is located at in New Delhi. जो रस्ट फ्री आयरन पिलर है, यानी कि जिस पर जंग नहीं लगता कभी भी, ऐसा पिलर कहाँ पर है? मेहरौली में। मेहरौली एक जगह का नाम है जो दिल्ली में है, Mehrauli in New Delhi. Fourth है हमारे पास in Gupta empire dash was the main source of revenue. Main source of revenue क्या था? यानी कि जो राजा को जो आय होती थी, यानी कि जो पैसा मिलता था राज्य को, वो कहाँ से मिलता था? तो वो टैक्स के द्वारा मिलता था। तो इसका आंसर आएगा टैक्सेशन। अलग अलग चीज़ों पर टैक्स लगता था, ज़मीन पर, किसानों पर और जैसे व्यापारी, व्यापारियों पर, ठीक है। टैक्स जो इकट्ठा किया जाता था वो मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू था। फिफ्थ है the main sources of entertainment of people in Gupta empire was dash and dash. जो गुप्ता एम्पायर के टाइम जो लोग अपना एंटरटेनमेंट कैसे करते थे, क्या सोर्स थे उनके पास, तो वो एक तो करते थे सेलिब्रेशन ऑफ फेस्टिवल, त्यौहार मनाते थे, और दूसरा क्या था, एनिमल फाइटिंग्स। तो इसका आंसर होगा सेलिब्रेशन ऑफ, यहाँ लिख देता हूँ मैं, सेलिब्रेशन ऑफ फेस्टिवल्स, यानी कि वो त्यौहार मना के अपना मनोरंजन करते थे। और दूसरा क्या है भाई, दूसरा है उनके पास एनिमल फाइटिंग्स, जानवरों की वो लड़ाइयाँ करवाते थे, एनिमल फाइटिंग्स। तो ये हमारा फिलिंग द ब्लैंक्स भी कंप्लीट हो चुका है। अब सी पार्ट देखते हैं इसका। सी पार्ट में हमने ट्रू और फॉल्स बताना है। Write true or false for the following statement. हमारे पास है घटोत्कच, फर्स्ट है Ghatotkacha Gupta ruled from 280 C E to 390 C E, तो ये बिल्कुल सही है, तो इसका आ जाएगा ट्रू।
सेकंड है Chandragupta two was a great warrior and an administrator, तो ये भी बिल्कुल सही है, ट्रू आएगा इसका भी। थर्ड है भुक्तिज और देश were not governed by Uparika Maharaja. Bhukti और देश किसके द्वारा गवर्न नहीं किए जाते थे? आ, मतलब उपारिका महाराजा के द्वारा गवर्न नहीं किए जाते थे। तो इसका आंसर होगा, तो इसका आंसर होगा फॉल्स। इसने कहा ना नहीं किए जाते थे, किए जाते थे। भुक्तिज और देश को कौन गवर्न करता था? उपारिका महाराज गवर्न करता था। फोर्थ है many sun temples were build in the Gupta period. बहुत से सूर्य मंदिर गुप्ता पीरियड में बनाए गए, तो ये भी बिल्कुल सही है, ट्रू आ जाएगा। फिफ्थ है Gupta period did not contribute at all to the field of literature. Literature के फील्ड में गुप्ता पीरियड था उसने कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं किया, तो ये क्या आएगा? फॉल्स आएगा, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।